इस वक्त बड़ा फेर बदल हिमाचल कॉंग्रेस में होते हुए दिख रहा है तो मेरे साथ इस वक्त जैसीमपूर विधानसभाक शेत्र के पूर्व विधायक यादविंदर गौमा जी मेरे साथ मुझूद है गौमा जी इस वक्त पंजाब के सिरी पर आपका स्वागत भी है और दूसरा यह जो फेर बदल हुआ है इस पर आप क्या कहेंगे क्योंकि वड़े क्यास जो है वो लगाए जा रहे हैं पहले तो मैं आपका धन्यवाद करता हूं जी और फेर बदल तो ऐसा नहीं है कि फेर बदल को ऐसा हुआ है जी मेरा तीन साल का कारेकाल भी समावत हो र है जी तो आपने देखा भी होगा कि और विभाग भी उसी तरीके से खाली करवा रहे हैं तो मुझे तो हमारी जो अधरनी शुक्ता जी है जी हमारे बर्वारी है जी तो मैंने उनसे गुजारिश की थी कि आगर विभाग का काम करते रहेंगे तो विधान साहा में फोकुस क हो रहा है जी तो दूसरी बात देखिए गोमा साब आपका जैसे राजनीती कैरियर रहा है इंडिया में सबसे कम उमर के आप बिधायक बने थे जब पिछली कॉंग्रेस की हिमाचल में सरकार थी उसके साथ आपके पिता जी कई बार बिधायक रह चुके हैं मुल्की राम ग सब्सक्राइब रहे हैं आमित नंदा को जो चेर्मैन मनाया है तो एक नाम चल रहा है का नाम भी आ गया रहा है इस पर क्या कहेंगे आमित नंदा जो है वो तो खेर शिमला विधान सबाग शेतर से हैं जी और उनका पार्लिमेंट जो है वो शिमला का है जी वो मेरे साथ ही पहले नस्यों में होले काम कठा ही किया हुआ है जी और विश्ली बार वो प्रभल दाबेदार भी थे एंपी के चुनाबों के ज़रा लेकिन किसी कारण वर्शन को टिकट नहीं मिली तो जो कुछ भी हुआ है मेरी वारत अलाब उनसे भी अच्छी है जी उनसे भी वारत अलाब हुई है उन पर की जब ये नाम चरजा सब्सक्राइब उनने मुझसे कहा था कि आपको कोई इतराज तो मैंने तो साफ साफ कहा थ कि मुझे तो कोई अतराज इसलाब का है और जहां आप नाम ले रहे हैं कि पार्टी में टिकर और मंग रहे हैं टिकर मांगना सबकादिकार है किसी को रोका तो जाना ही सकता है कि इंठे हैं चाहलम हों भल्कुंच सबस्क्राइब LEGO को अच्छा स्बस्क्राइब अच्छा एक एह्म वाइना स्वाल सब्सक्राइब कुछी घंटे वुए हैं रभी साहब आपके घ्रिक शेत्र से मुखातिब होते हैं और रभी साहब का यह ब्यान ऊनरी कोड़ाए कि मैं पत्त्रकारों से ज्यादा बात्चीत नहीं करता और जब दोरा था तभी पत्त्रकारों से बात चीत के गई तो जो स्थानिय हालात हैं उ ज्यादा बात निंहीं करता ज्यादा पत्रकारता में नहीं आते जाला बाद इसलिए नहीं करता है क्योंकि वो अपनी नाकाबियों पुछ उपा रहे हैं मैं अगर आपको धारन दो तो पीछे जब मुख्य मंतरीची का दौरा था तो उससे पहले वोने यहां पर प्रेस्ट परीफिंग की क्योंकि मैं आपसे इस बात की माफी मांगता हूँ हूँ हाँ इतना से बड़े से बड़ा भी पाफी होता है अगर कोई माफी मांग ले तो तुमसरा बिप्री जो तवसको माफ कर तो जब आपके पत्रकार बंदूं से जब उन्हें कहा कोई सवाल ऐसे पूछे कटाक्स पूछा जो कोई टीक्षे सवाल पूछे तो जब उन्हें जवाब से नहीं देया जा सका हम तो उन्हें सीधे हाथ जोड़ दी और कहा कि मैं आपसे इस बात के लिए माफी चाहता हूं अगला कोई से पूछे है जब कि यहां जब प्रोग्राम हुआ तो सारे पत्रकार बंदूं मेरे पास हाप पर आया हूँ तो मैंने उन से गुजारिश की म पहले ही हाथ जोड़ दी हूं तो पूछने और जवाब लेने का जो मतलब था वो तो रहता ही नहीं हूं जब बंदे ने एक शमाई मांग ली तो उसके आगे मैं हम उसके जला सवाला क्या बोस्ते हूं तो जिस तरीके से यहां पर प्रोग्राम हूआ हूं तो उसमें जो है गोमा साब जी का राजनिति केरियर रहा तो उस तरीके से बात एक पूछना चाहूंगा एहम भाजपा कह रही है कि शिखर की ओर हिमाचल है रिबाज बदलेंगे तो आप भी सियासी परिवार से हैं इतने दसकों से राजनिति को देख रहे हैं और विक्रमा दित्य का नाम जहां पर चर्चा में चलता है तो यादविंदर गोमा का नाम भी वैसे ही चर्चा में चलता है तो आपको क्या लगता है कि रिबाज बदला जाएगा यह रोटेशन सिस्टम ही रहेगा का देकी ने दाजने ने जाएगाद के पादि के बढकर के रहे हैं और नेदा गूसर जा रहा है क्यों बपरार जाएं जिखर को लेके गए हैं अगर आज आप पूरे प्रदेश में देखें बिरोजगारी को है लगएगार से दसलाग होजमारे घरोजगार की वाजने जब पूरे देश का मुख्या प्रदेश में आ रहा है तो हर किसी को आस उद्धी है, चाहे वो हमारा नमध्यम वर्ग हो, चाहे निचला वर्ग हो, या कोई हमारा उद्ध्योगी हो, लेकिन ऐसी बात तो कोई हुई नहीं, और साड़े चार साल में जिस तरीक के से इनोंने सारा कुछ जिए है, सिर्फ दो विधानसवाक शेत्र हैं वहना माचल पर्देश में, जहां पर पैसो पानी की तरह भाई विकास के लिए, जो भी appointment हुई है, उन दो विधानसवाक शेत्र में हुई, तो कि उरश कोई है हमारा शिकर की और तो दो विधानसवाक शेत्र जो है, यह पूरा हमाचल पर्देश जो है, बनके रहेंगिए ह कि यह क्या यह सुजानपूर वाली तर्फ हुआ है या पार बैजनात वाली साइड हुआ है क्योंकि आपके बरतमान के बरसाती हालातों में तो सडकें और रोज की आवा जाही स्थिती सब कुछ बिख्यान कर देती है तो इनके जो मेरी सूचना प्रसार में तो इतने अबल नंबर पे आते हैं और जिस तरीके सागर विकास की बात करें तो पातियंता पार्टी के विधायक तो जो हैं दो साल तो करोना का रोना रोते रते हैं कि हमें दो साल नहीं मिले और पिछले हमारे कारेकाल के समय के जो काम थे उन लोगों के उपर आजी अपनी पटिकाए और शीरा निया सुरूद करें जा रहे हैं अपने वस्तु सिधी जो इन्हों ने यहां पर प्रजेक्ट लाए हैं अब मैं हाली में आपको धारन दूंगा कि जब मुख्यमंत्री जी पंच्रुखी में यहां पर जनसभा को समोधित किया और उसमें बेडियों लंबा गाओं और जो हमारा हॉस्पिटल सिविल है जैसि लुए तो ना जाने इन्होंने किस आनन फानन में आकर जो है इनकामों का जो है उद्गाट उद्गरवा दिया है जी अच्छा गोवमा साब मेरे मेरे पास एक भक्त की थोड़ी से कमी है एक छोटा सा अंतिम सवाल लूँगा क्या कहीं ऐसा तो नहीं क्योंकि हिमाच्चल में कई सालों से सत्ता परिवर्तन होता है पांच साल भाजपा सरकार राज करती है पांच साल बाद कोंग्रेस तो क वाद गोवमा साब आएंगे तो वो विकास करवा लेंगे या कॉंग्रेस का कोई और लोगों की मांग जन्मानस की मांगे और उनके काम जो है वो तो कभी ख़तम नहीं हो सकते आज अगर कच्छी सड़क है तो कल को पक्की वी चाहिए उसके उपर पक्की की वाद बस भी चाहिए तो ये एक मिरंदर पक्रिया है और जिस तरीके से बादेंदा पार्टी के विधायक ने काम किये हैं वो करे होंगे जब हमारा समय 12 वक्त आएगा हमारी सरकार आगी मैं यहां से भी लाइक बनुका तो लोगों के और भी जो काम होंगे जो उमीदें हैं उनकी उपेच्छा है उसके अंदरूप जो है हम उस काम को ध्रहतर पर अपनी और से लाने का प्रयास करेंगे जी चलिए गोमा साब हमारे साथ बात चीत करने के लिए बहुत बहुत धन्य लाची